इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं संपूर्ण कटारिया परिवार, अहमदाबाद, गुजरात।
नमोकार मंत्र महा मंत्र पर आचार्य परमेष्ठी का वर्णन चल रहा है। आचार्य परमेष्ठी शिक्षा, दीक्षा, प्रायश्चित आदि देने में कुशलता को प्राप्त होते हैं और उनके साथ संग होता है, अन्यथा वो प्रायश्चित किसे देंगे? शिष्य वर्ग यदि होगा और शिष्य वर्ग अपराध करेगा तो प्रायश्चित देंगे। यदि आचार्य एकाकी विहार हो तो उनके पास प्रायश्चित देने की बात ही नहीं रहती शेष। शिक्षा भी किसे देंगे? श्रावकों को। श्रावकों को तो उपदेश दिया जाता है, उनको शिक्षा नहीं दी जाती। और दीक्षा, श्रावक लोग आएंगे तो उनको दीक्षा दी जाएगी। तो इस प्रकार तीन गुण तो विशेष रूप से उनमें पाए जाते हैं। लेकिन शास्त्रों में कथन आता है बारह प्रकार के तप, जो कि छह अभ्यंतर और छह बाह्य तप होते हैं, उनका परिपालन करने वाले आचार्य परमेष्ठी होते हैं। और छह आवश्यक तो सभी साधु पालन करते हैं, आचार्य परमेष्ठी भी साधु परमेष्ठी पहले हैं, तो छह आवश्यक का परिपालन तो करते ही हैं। दस धर्म जो है, अभी पर्व आने वाला आने वाला है ना, फिर आप क्या कहेंगे? पर्व आ रहा है, अभी उसे कहने लगा शुरू कर दिया आपने, दस लक्षण पर्व आ रहा है, और फिर आ गया पर्व, और फिर दस दिन के बाद गया पर्व। तो दस धर्म का पालन वे सदा सदा काल करते हैं। और समिति पांच और तीन गुप्ती का परिपालन करने वाले होते हैं। इस प्रकार पांच समिति तो अभी इसमें छत्तीस गुणों में नहीं है, लेकिन फिर भी जो आचार धर्म का पालन करते हैं, उस आचार धर्म के अंतर्गत सभी आते हैं, समिति भी आती है, गुप्ति भी आती है, इन सब का परिपालन करने वाले आचार्य परमेष्ठी होते हैं। लेकिन उनके कुछ विशेष गुणों की चर्चा भी की गई है। आचारवान तो होते ही हैं, ये तो अभी अपन ने देखा ही है, चर्चा में उसको लिया है। तो आधारवान ये विशेष गुण होता है उनमें, और उसके अतिरिक्त व्यवहारवान भी होते हैं, आयोपायदर्शी होते हैं। संलेखनारत साधु जो है अपने संलेखना धारण करने से पूर्व जीवन में किए गए दोषों को उसकी आलोचना नहीं करता है उन दोषों की, तो उसको संबोधित करते हुए ये कहते हैं, बताते हैं उसे कि भाई आलोचना करने में गुण क्या हैं और आलोचना नहीं करने में दोष क्या आएंगे, इत्यादि बातों को संबोधित करते हुए उसे प्रेरित करते हैं कि तुम अपने दोषों को निसंकोच भाव से, क्योंकि उनके पास आयो पर आयो आयोपादर्शी यानी अपरिश्रावी गुण भी तो है ना, तो उसको संबोधित करते हैं, तुम चिंता मत करो, तुम्हारे दोषों को किसी के सामने प्रकट नहीं होने देंगे। और इस प्रकार से उसे प्रेरित करके उसे निर्दोष बनाने के लिए जो दोष लगे हैं उसके व्रतों में, वो दोष जो है उसके कह करके उनका प्रायश्चित ले करके और वो अपने आप को शुद्ध बना ले, ये उनकी अभिप्राय, उनका अभिप्राय होता है। वो इस प्रकार से आयोपार आयोपायदर्शी और उसके साथ साथ अपरिश्रावी गुण के धारी होते हैं। हमने कल बताया था कि शिष्यों के दोषों को सुन करके वे जिस प्रकार से गरम तवे पर पानी की बूंद डालते ही सूख जाती है, उसी प्रकार आचार्य परमेष्ठी जो है अपने शिष्यों के दोषों को सुन करके और वो भीतर प्रवेश उनके हो जाता है, उसको कहते नहीं किसी से, वो ये विशेषता होती है उनकी। तो और फिर नियापक गुण भी उनमें होता है। संलेखनारत साधु के नियापक होते हैं, उसके संलेखना व्रत को सुगम तरीके से उसका निर्यापन करते हुए और उसकी संलेखना की साधना में वो सहयोगी बनते हैं। और किसी साधु ने यदि संलेखना ली है तो संलेखना जिसे कहते हैं कि शरीर और कषाएं जिसमें कृश की जाती है वो संलेखना कहलाती है। तो वे संबोधन के द्वारा उस संलेखना साधु को उपदेश दे करके, धर्मोपदेश दे करके उसके भीतर वो भाव पैदा उत्पन्न करते हैं, भाव उत्पन्न होते हैं कि अपनी संलेखना को भी निर्दोष करे वो, क्योंकि उसने अपने दोषों का निंदा और गहरा तो करी दी है। गुरु के सामने जब की जाती तो गहरा कहलाती है, और स्वयं निंदा करता है अपने दोषों की तो वो निंदा कहलाती है। इस प्रकार से निंदा और गहरा के माध्यम से जिसने अपने दोषों का उद्घाटन करके और प्रायश्चित लेकर के अपने आप को शुद्ध कर लिया, उस साधु की जो है वह संलेखना कुशलतापूर्वक संपन्न होती है। बंधुओं, दोस्तों सभी में होते हैं। अभी हम कह रहे हैं आचार्य परमेश्वर की बात कर रहे हैं और दोषों को सुनते हैं, दोषों का प्रायश्चित देते हैं, लेकिन दोष तो संसार के अभी सभी प्राणियों में होते हैं, सब निर्दोष नहीं होते। तो सदोषी व्यक्ति को उसके दोषों का भान करा करके, ज्ञान करा करके, उसकी हानि बता करके उसका कल्याण करने के लिए उनकी भावना होती है कि यह जीव किसी प्रकार से अपना कल्याण कर ले, तो इन गुणों को, विशेष गुणों को वे धारण करते हैं। कीर्तिमान गुण तो उनका होता ही है, क्योंकि कीर्तिमान गुण की बात तो यह है कि कीर्ति तो उसी की फैलती है जो अपने धर्म मार्ग पर ठीक ठीक प्रकार से चलता है, निर्दोष रीति से अपने धर्म का परिपालन करता है। तो आचार्य परमेष्ठी तो कीर्तिवान होते हैं, उनकी कीर्ति इसीलिए फैलती है। पहली बात तो यह है, कीर्ति फैलाने के लिए आवश्यकता नहीं है कि कुछ बोलना पड़े, कुछ बताना पड़े, क्योंकि अपने गुणों को तो कहते ही नहीं है। उपगुण अंग के परिपालन करने वाले हैं, अपने और दूसरे के दोषों को भी ढकते हैं। तो इस प्रकार से कीर्तिमान होने के लिए तो उनको अपने आचरण का परिपालन करते हैं। देखिए, प्रभावना कहें या कीर्ति कहें, वो तो अपने आचरण का निर्दोष परिपालन करने से कीर्ति अपने आप फैलती है। कीर्ति फैलाई नहीं जाती है, कहा नहीं जाता है। कीर्ति तो अपने आप लोगों को दिखाई देती है और उनके गुण भी दिखाई देते हैं। उन गुणों का बखान तो श्रावक समाज या अन्य लोग करते हैं, स्वयं अपने मुख से नहीं करते। तो इस प्रकार से ये विशेष गुण भी उनमें पाए जाते हैं। और इन विशेष गुणों के अतिरिक्त कल हमने दर्शनाचार और ज्ञानाचार की चर्चा की थी। ज्ञानाचार में काल ने कब किस समय स्वाध्याय आदि करना चाहिए, क्योंकि स्वाध्याय से ही ज्ञान की प्राप्ति होती है। तो योग्य समय में जो आचार आगम में बताए गए हैं, उनमें चार प्रकार के स्वाध्याय बताए हैं। पूर्व स्वा सवेरे का स्वाध्याय होता है, मध्यान्ह का स्वाध्याय होता है, पूर्व रात्रि का स्वाध्याय होता है और पिछली रात्रि का स्वाध्याय करते हैं। तो इस प्रकार काल की शुद्धि पूर्वक फिर उसके अतिरिक्त सिद्धांत ग्रंथ जो हैं, उन सिद्धांत ग्रंथों का स्वाध्याय जो भी व्यक्ति करता है, आचार्य तो करते ही हैं, लेकिन दूसरे लोग जो भी करते हैं उनको काल का ध्यान रखना पड़ता है। ग्रहण आदि का काल है, उस काल में सिद्धांत ग्रंथों का पठन पाठन नहीं किया जाता। पर्व के दिनों में सिद्धांत ग्रंथों का पठन पाठन नहीं होता। ऐसे अनेक प्रकार की बातें शास्त्र में कही है, जिन बातों को, जिस समय को टाल करके वे अपने ज्ञान का उप ज्ञान को प्राप्त करने के लिए पुरुषार्थ करते हैं। फिर भाई विनय विनय गुण भी है काल स्वाध्याय के लिए, विनयपूर्वक स्वाध्याय करना चाहिए। आप लोगों को भी स्वाध्याय करना है तो आप लोगों को भी विनयपूर्वक स्वाध्याय करना चाहिए। विनय का मतलब ये हुआ कि आप ठीक प्रकार से आसन लगा करके बैठें, शास्त्र को ऊंचे स्थान पर विराजमान करें। हमने देखा है कि लोग बाग अपने जैसे कि किसी पुस्तक को पढ़ते हैं ना, ऐसे अपने पाँव पर रख करके स्वाध्याय कर रहे हैं, तो ये शास्त्र की विनय नहीं है। शास्त्र की विनय से हमें ज्ञान प्राप्त होगा। यदि विनय नहीं करेंगे तो हमें ज्ञान भी प्राप्त नहीं होगा। हमारा मन भी उसमें विनय में लगना चाहिए, वचन भी उसमें लगने चाहिए और काय का, काय के द्वारा भी विनय हम करें। इस प्रकार से मन वचन काय की विनयपूर्वक वे ज्ञान प्राप्त करते हैं, क्योंकि ज्ञानाचार का वर्णन है तो ज्ञानाचार तो तभी होगा जब उनको ज्ञान तो प्राप्ति तो तभी होगी जब इनका इनका सब पालन करेंगे। आठ अंग हैं ज्ञानाचार के। उपधान, स्वाध्याय किसी ग्रंथ का उन्होंने प्रारंभ किया है, या जो आप लोग भी यदि स्वाध्याय का प्रारंभ करें तो त्याग करके, कुछ न कुछ वस्तु का त्याग करके आपको स्वाध्याय करना चाहिए, क्योंकि वह त्याग की भावना जो है वो शास्त्र के प्रति आदर प्रदर्शित करती है, आदर का भाव होता है, तो उसमें उपयोग की स्थिरता भी होती है। और जब तक शास्त्र समाप्त नहीं होता तब तक लगन उसी में लगी रहती है और इधर उधर हमारा चित्त कार्यों में नहीं जाता, इसलिए उपवाहन, उपधान का भी प्रयोग करते हैं। बहुमान तो करते ही हैं, क्योंकि हमने अभी बताया कि शास्त्र के सामने चाहे जैसे बैठ करके पाँव लंबे फैला करके या चाहे अपने पाँव पर रख करके इत्यादि प्रकार से शास्त्र का स्वाध्याय नहीं किया जाता है। जो विनयपूर्वक स्वाध्याय करते हैं, आपके उदयपुर में पंडित जवाहरलाल जी शास्त्री हैं। छोटी सी उम्र में उन्होंने स्वाध्याय अध्ययन शुरू किया था और पूर्णतया उन्होंने इन का क्रियाओं का पालन करते हुए बहुत छोटी उम्र में, आप देखिए, अभी अभी आपको पता भी नहीं होगा कि उनका शास्त्र के प्रति इतना बहुमान था। उन्होंने चिमनी की लाइट में पढ़ा है। चिमनी के ज़माने में लाइट तो अब आई है, लेकिन चिमनी में भी वो अध्यापक थे। एक गांव से दूसरे गांव में उनका ट्रांसफ़र होता था, तो वहाँ पर भी वो अपने स्वाध्याय को नहीं छोड़ते थे। चिमनी के लाइट में भी उन्होंने अध्ययन किया है। उसके कारण हो सकता है उसी कारण से उनकी आंखों पर भी थोड़ा सा प्रभाव रहा, लेकिन फिर भी उसकी उन्होंने परवाह नहीं की। ज्ञान के प्रति उनके भीतर इतनी उत्सुकता थी कि वो धवल जय धवल आदि सिद्धांत ग्रंथों को भी उन्होंने अध्ययन करके इतनी योग्यता और इतनी विशेषता प्राप्त कर ली कि अनेक प्रकार के प्रश्न उत्तर उनके सामने आते थे तो उसका उत्तर भी देते थे। अभी उन्होंने अपने गुरु जो है रतन चंद जी मुख्तार सहारनपुर वाले, उनके प्रति उनका बहुमान आप देखिए, पोस्ट कार्ड पर अपनी शंका लिख करके भेजते थे और पोस्ट कार्ड पर ही लिख करके गुरु भी उनको उपदेश उत्तर देते थे। उसके बाद जब वो एक बार पहली बार निवाई में आए हमारे संघ में, तो उस दिन उस समय रतन चंद मुख्तार भी आए हुए थे। तो जवाहरलाल जी मैं हमारे पास आए, उन्होंने कहा महाराज गुरुजी यहाँ पर आए हुए हैं। मैंने कहा भैया आए हुए हो, कमरे में चले जाओ। तो बड़ा आश्चर्य अपने को होगा कि उनके शब्द थे कि महाराज गुरुजी कैसे हैं, कौन है, मैं जानता नहीं, आप चलिए मुझे बताइए गुरुजी कौन है, बताइए आप। इतने वर्षों तक जिन्होंने शंका समाधान उनके सब पास किया, यह ज्ञानी व्यक्ति की विशेषता होती है। उन्होंने ज्ञानी व्यक्ति की संगति की और ज्ञान से ज्ञान प्राप्त किया। इस प्रकार बहुमान पूर्वक और अनिन्ह उन्होंने गुरु का ज्ञान नहीं छिपाया। उन्होंने हमेशा अपने गुरु का नाम बताया, लेकिन गुरु को सामने नहीं देखा था, गुरु से, गुरु के मुख से सामने नहीं पड़ा था उन्होंने। लेकिन फिर भी हम छोटा से छोटा ग्रंथ से यदि ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं तो उसका निर्णय करते हैं, उसको ढकते हैं। हमने आप लोग क्या कहेंगे, ये इतने से छोटे से ग्रंथ से तुमने ज्ञान प्राप्त किया, तो बड़े ग्रंथ का तो वो निर्णय होगा, उसको छपाना नहीं चाहिए। छोटे गुरु से या कम ज्ञानी गुरु से भी प्राप्त कोई ज्ञान की बात मिली है तो अपने गुरु का नाम नहीं छिपाना, उस शास्त्र का नाम नहीं छिपाना, यह अनन्य अनिन्नव कहलाता है। उसको ज्ञान प्राप्त करने वाला व्यक्ति जो है उस गुण का धारी होता है, उसको प्राप्त करने के लिए उसमें ललक होती है। फिर अर्थ व्यंजन और तदुभय, जिस शास्त्र को पढ़ रहे हैं उसके केवल शास्त्र पढ़ना नहीं है, उसमें जो कुछ कहा जा रहा है उपयोग की स्थिरता पूर्वक उपयोग यदि हमारा स्थिर होगा तो हम उसके अर्थ को भी समझ पाएंगे।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे संपूर्ण कटारिया परिवार, अहमदाबाद, गुजरात।